Welcome है मेरे चैनल nainastarotworld में। मैं आ गई हूँ नैना आपके लिए रीडिंग लेकर, और आज हमारी रीडिंग का टॉपिक होगा आपके पार्टनर की currentfeeling. हम जानने की कोशिश करेंगे उनकी डीप भावनाएँ क्या है आपको लेकर, और ये आप एनी सिचुएशन में देख सकते हो, चाहे आप ब्रेकअप सिचुएशन में हो, चाहे ऑन ऑफ आपके पार्टनर कर रहे हैं या nocontact है, तो आप देख सकते हो। मेल फीमेल सभी देख सकते हैं, कोई जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है। तो देखते हैं आपके पार्टनर की currentfeeling क्या है, जानने की कोशिश करते हैं और डीप से डीप मैं जानने की कोशिश करूंगी कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं। एंजल प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए, तब तक आप अपने पार्टनर का नाम लीजिए, ठीक है। अच्छा अच्छा सोचिएगा। चलिए एंजल, टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करते, फटाफट से कार्ड शफल करते हैं और निकालते हैं क्या एनर्जी है। एंजल प्लीज़ बताइए nocontact में मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की currentfeeling क्या है, मेरे व्यूअर्स को लेकर वो क्या चाहते हैं, डिवाइन प्लीज़ बताइए। ओके, यहाँ पे पहला कार्ड यहाँ पे आया है किंग ऑफ सॉर्ड्स, दूसरा यहाँ पे आया है four of wands, ace of wands, यहाँ पे अभी जेमिनी की एनर्जी आई है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन, ठीक है, ओके सॉरी, हाँ टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन सॉरी, और एरीज लियो सेजिटेरियस, ठीक है। ये एनर्जी फिलहाल अभी तक कितनी आई है, वेट वेट मैं कार्ड शफल कर लूँ। एंजल प्लीज़ मुझे और बताइए nocontact में मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की क्या एनर्जी है, प्लीज़ बताइए। एक मिनट गाइस, कार्ड हाथ से निकले जा रहे हैं क्योंकि because ये कार्ड बहुत ज़्यादा स्लिपरी हैं और मैंने अभी थोड़ा टाइम पहले ही इसको नया डेक ऑर्डर किया था। एक मिनट गाइस, डिवाइन प्लीज़ बताइए मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की और क्या एनर्जी है please. Empress, three of cups, okay भैया ये बंदा पैशन तो बहुत रखता है आपको लेकर, पैशन तो बहुत है इसके अंदर आपको लिए, आपके लिए। टू ऑफ वैंड्स, ठीक है, और यहाँ पे भी आया है पेज ऑफ वैंड्स। मुझे लगता है आप जिस पार्टनर से डील कर रहे हो एज में आपसे छोटे लग रहे हैं मुझे, ठीक है। एक मिनट मैं कैमरा एडजस्ट कर दूं। ओके तो गाइस यहाँ पे अगर मैं साइंस की बात करूँ तो यहाँ पे है जेमिनी की एनर्जी है, ठीक है ना, सॉरी लिब्रा की एनर्जी है, लिब्रा है, और एरीज लियो सेजिटेरियस है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन भी है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस भी है, ठीक है। यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे साइन ही आ चुके हैं। और अगर मैं नंबर की बात करूँ तो मुझे एक तो थ्री नंबर बहुत ज़्यादा, थ्री नंबर है, फोर नंबर है और सेवन नंबर है, ठीक है। फोर, थ्री और सेवन नंबर बहुत ज़्यादा मुझे रिफ्लेक्ट हो रहा है यहाँ पे, तो ये नंबर मुझे कुछ दिखाई दिए हैं। और मुझे केतु की एनर्जी भी बहुत ज़्यादा दिख रही है, केतु की एनर्जी भी है, ठीक है। चलिए तो गाइज यहाँ पे अगर मैं आपके पार्टनर की करंट थॉट्स देखूं तो मुझे लगता है कि या तो आपके पार्टनर ऑलरेडी मैरिड है जिनके साथ आप डील कर रहे हो, या आप दोनों में marrige का कोई इशू है commitment को लेकर, क्योंकि आप दोनों के बीच में आपके पार्टनर को एक चीज़ का तो पता है कि आप दोनों की कंपैटिबिलिटी टक्कर की है, ये तो इस इंसान को पता है, हंड्रेड परसेंट ये श्योर है कि आपके साथ इनकी कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी है। बिकॉज अगर आप देखो तो किंग ऑफ सॉर्ड्स के नीचे ही एम्प्रेस की एनर्जी आई है। ये दोनों कार्ड इस चीज़ को इंडिकेट कर रहे हैं कि आपके पार्टनर आपके लिए बहुत ज़्यादा फायर रखते हैं, इनके दिल में आपके लिए प्यार बहुत है, पैशन बहुत है, क्रेज़ बहुत है आपको पाने का, आपको अपनी लाइफ में लाने का। ये इंसान प्यार की तलाश में है, ठीक है ना, इनको प्यार चाहिए और वो प्यार इनको आपसे ही चाहिए, ये फैक्ट भी है। चाहे फिर ये मैरिड है चाहे ये अनमैरिड है, लेकिन इनको आपसे प्यार चाहिए। लेकिन ये इनको प्यार भी चाहिए, लेकिन ये प्यार से भाग भी रहे हैं। भाग इसीलिए रहे हैं क्योंकि मुझे ज़्यादातर ये दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे marrige का इशू बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी दो चीज़ों को इंडिकेट कर रही है, क्योंकि मुझे जहाँ पे दो दो मैसेज निकल रहे हैं ज़्यादातर, मैरिड के लिए भी और अनमैरिड के लिए भी। मैं दोनों ही आपको कन्वे कर दूंगी, जो भी आपको लगता है आपके साथ रेजोनेट होता है आप रख सकते हो, जो नहीं होता उसको स्किप कर सकते हो, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ अपने पे ही लेनी है, क्योंकि इतने लोग रीडिंग देखते हैं गाइस, जनरल रीडिंग है तो सबके साथ तो थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा ही। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ कि marrige वालों के लिए, marrige वालों के लिए ये है कि आपके पार्टनर आपके साथ हैप्पीनेस चाहते हैं। उनको हो सकता है उनकी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं चल रही, वो अपनी मैरिड लाइफ में खुश नहीं है, दुनियादारी की वजह से शादी निभा रहे हैं। अगर अनमैरिड है तो वहां पे हो सकता है कि आप दोनों के बीच में थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट है, या आप मैरिड हो आपके पार्टनर अनमैरिड है, जिसकी वजह से आपका रिलेशनशिप आगे नहीं बढ़ रहा, ठीक है ना, क्योंकि कोई ना कोई तो अड़चन आप दोनों के बीच में आ रही है, लेकिन थर्ड सिचुएशन या थर्ड पर्सन जरूर इन्वॉल्व है आप दोनों के बीच में, ये तो मुझे यहाँ पे क्लियर है। लेकिन आपके पार्टनर को ये भी पता है कि उनकी हैप्पीनेस आपके साथ है, उनकी खुशियां आपके साथ है, जो सपने उन्होंने आपके साथ सोचे थे वो सपने पूरे हो नहीं रहे, चाहे फिर वो मैरिड है चाहे फिर आप मैरिड हो, ठीक है, तब भी पूरे नहीं हो रहे। और अगर आप दोनों अनमैरिड हो तो आप दोनों का रिश्ता आगे नहीं बढ़ पा रहा, रीजन थर्ड पार्टी, ठीक है। थर्ड पार्टी अब उनकी कोई मदर भी हो सकती है, उनकी सिस्टर हो सकती है, उनकी फैमिली का कोई भी पर्सन हो सकता है, या उनका वर्क भी हो सकता है, बिकॉज यहाँ पे थ्री सेवन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी भी आई है, ये भी चीज़ दिख रही है। लेकिन इस इंसान को आपके लिए बहुत ज़्यादा ये बंदा पागल है, ये क्रेव करता है आपको अपनी लाइफ में लाने के लिए। इसको ये लगता है कि आपके साथ अगर शादी हो गई ना तो लाइफ बहुत मज़ेदार होगी, बड़ी फनी, बड़ी मज़ेदार, बड़ी स्पाइसी, आपकी लाइफ में सब कुछ होगा। क्योंकि ये इंसान ना आपको ना सच्ची बोलूँ आपकी बॉडी को फील करना चाहता है, आपकी एक क्या फ्रेगनेंस इसको पसंद है। आपकी जैसे मुझे बोलना तो नहीं चाहिए बट जैसे कि दो इंसान जब एक दूसरे के साथ इंटीमेट होते हैं तो एक दोनों में वो चीज़ कनेक्ट करती है, जो एक सुगंध होती है, जो एक फ्रेगनेंस होती है, एक दूसरे की स्मेल होती है तो आपके पार्टनर को वो स्मेल बहुत पसंद है, वो खुशबू, वो फ्रेगनेंस बहुत पसंद है। कभी कभी शायद आपके पार्टनर ने या आपने उनको बोला भी होगा कि आप जब मिल के चले जाते हो तो हम आप दोनों में हम में से कपड़ों की स्मेल आती, खुशबू आती है। आप दूर होते हो बट आपकी खुशबू मेरे पास होती है। तो मुझे वो चीज़ भी बहुत नज़र आ रही because ये इंसान आपके लिए डीपली बहुत ज़्यादा पैशन रखता है, आपको अपनी लाइफ में क्रेव करता है। और अगर मैं currentfeeling में देखूं तो ये इंसान आपको बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे स्टॉक कर रहा है, आपको कॉन्टैक्ट कैसे करना है ये सोच रहा है, आपसे बात कैसे की जाए ये सोच रहा है। हो सकता है पास्ट में आपने इनको बहुत ज़्यादा चेज़ किया है, इनके पीछे पीछे भागे हो, इनके सामने मिन्नतें की है, इनके सामने भीख मांगी है, इनको गिड़गिड़ाए हो, सब कुछ किया, लेकिन इस इंसान ने हमेशा आपको ईगो दिखाया, आपको अपना एटीट्यूड दिखाया, क्योंकि ये इंसान चाहता है, देखिए ये इंसान आपके रिश्ते में रहना चाहता है लेकिन अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पे अपने मुताबिक रहना चाहता है। क्योंकि यहाँ पे किंग ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी आई। ये इंसान ऐसा है, लेकिन एक चीज़ मैं बोलूँ, ये इंसान ऐसा है जो अंदर से सॉफ्ट है लेकिन बाहर से ये कड़क नारियल जैसे। तो ये इंसान आपको अब चेज करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं, जो पास्ट में आपने किया अभी आपके पार्टनर आपको चेज कर रहे हैं। और मुझे लगता है इनको हेल्थ इशू भी हो रहे हैं, इनका पेंटिकल भी मुझे लगता है कि ग्रोथ नहीं हो रही, मतलब कि जब से आप इनके साथ कांटेक्ट में नहीं हो, इनकी जो करियर लाइफ है वो भी इतनी खास नहीं चल रही। लेकिन इस इंसान को होप है आज भी इस रिश्ते पे, because ये आपको आज भी क्रेव करते हैं आपको अपनी लाइफ में लाने के लिए। पैशनेट आपके लिए बहुत है, फायर आपके लिए बहुत है, अग्रेसिव भी बहुत है, और मुझे लगता है आपके रिश्ते में ऑन ऑफ ऑन ऑफ भी ये इंसान बहुत करता रहा है, ये भी मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। लेकिन ये इंसान अभी कंफ्यूज बहुत है। कंफ्यूज इसीलिए है क्योंकि एक तरफ तो मुझे लगता है कि हो सकता है, मैंने आपको बोला ना मैरिड भी है आपके पार्टनर, आप मैरिड हो सकते हो, वो मैरिड हो सकते हैं, या उनका करियर भी हो सकता है, ठीक है। क्योंकि मुझे काफ़ी लोगों में लॉन्ग डिस्टेंस भी लग रहा है कि आप दोनों में लॉन्ग डिस्टेंस भी है, ठीक है। और यहाँ पे जो मैंने आपको बोला था सेवन नंबर मुझे दिखाई दे रहा है, लक। आपके पार्टनर को लगता है कि आप उनकी लक हो, आप उनके लिए अबंडेंस हो, आप उनके लिए एक मिरिकल हो, ठीक है ना। लेकिन इस इंसान ने इस मिरिकल को उस टाइम तो समझा नहीं, लेकिन जब आप चले गए उसके बाद इस इंसान को अकल आई कि भैया मिरिकल तो आपको पता है मिरिकल तो सडनली होते हैं ना, मिरिकल बताकर नहीं आते। तो यहाँ पे ये इंसान की ये ये इंसान अब यहाँ पे देखिए टू ऑफ वैंड्स, ये इंसान कंफ्यूज है, इसको आपके साथ बढ़ना भी आगे, ना तो आपको पीछे छोड़ना चाहता है ना आपके बिना आगे बढ़ना चाहता है, लेकिन कंफ्यूज है कि पहले क्या किया जाए।
ठीक है ना। अब दो ऑप्शन है, दो चॉइसेस है, ये भी हो सकता है जिसकी वजह से ये इंसान फाइंड नहीं कर पा रहा, कंफ्यूज बहुत है अपनी लाइफ को लेकर, आपको साथ चलने को लेकर, ठीक है ना। या हो सकता है आप मैरिड हो जिसकी वजह से भी ये अनमैरिड है, लेकिन इनको ये है कि आप मैरिड हो लेकिन वो अनमैरिड है तो रिश्ता आगे कैसे बढ़ेगा। या हो सकता है वो रिश्ता बढ़ाना चाहते हैं अपनी तरफ से, आपकी तरफ मतलब शादी का हाथ बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन आपकी तरफ से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है। तो प्रॉब्लम्स तो हैं, ऑब्स्टेकल तो यहाँ पे है, हर्डल्स तो हैं, चाहे वो मैरिड है चाहे आप मैरिड हो, चाहे आप अब दोनों में से कोई भी अगर मैरिड नहीं है तो बीच में थर्ड पार्टी का इन्वॉल्वमेंट है। लेकिन इस इंसान को इतना पता है कि ग्रोथ आपके साथ बहुत है, हैप्पीनेस आपके साथ बहुत है। आपके साथ इनको ये लगता है कि अगर ये आपसे शादी करते हैं ना तो ज़िंदगी जीने का मज़ा आ जाएगा, ये इनकी सोच है। मुझे नहीं पता आपके सामने आपके पार्टनर कैसे प्रिटेंड करते रहे हैं, कैसे आपको शो ऑफ करवाते रहे हैं, आपको कभी अपनी फीलिंग्स बताई हैं या नहीं बताई, लेकिन यहाँ से इनको ये लगता है कि आपके साथ ज़िंदगी बहुत मज़ेदार होगी, क्योंकि आप एक ऐसे पर्सन हो जो हर माहौल में इनको ढाल लेते हो या हर सिचुएशन में इनको समझते हो, या इनके बिना बोले ही इनकी काफ़ी चीज़ें आप समझ लेते थे कि इनको क्या चाहिए या ये कैसे इंसान है, या जैसे भी है आपने इसको एक्सेप्ट किया। इसी चीज़ों का आपके पार्टनर को पता है और उसी चीज़ों को लेकर ही आपके पार्टनर आपके टुवर्ड्स अट्रैक्ट होते थे। उनको ये था कि बाकी लोगों को मुझ में कमियां दिखती हैं, बाकी लोग मेरी चीज़ें देखते हैं कि इसमें ये नहीं है, इसके वो भी नहीं, मेरे में कमियां निकाल, लेकिन ये एक ऐसा बंदा बंदी है जिसने मुझे जैसा हूँ मैंने मुझे एक्सेप्ट किया, चाहे मैं अच्छा हूँ बुरा हूँ, इसने हमेशा मुझे एक्सेप्ट किया, लेकिन मैंने बदले में क्या किया, ठीक है। इस चीज़ का इस इंसान को पता है, लेकिन पता होने के बावजूद भी ये इंसान थोड़ा सा एक इनका अलग ही चलता है भैया, पता नहीं क्या क्या बोलूँ अभी मैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा। एंजल प्लीज़ बताइए मेरे व्यूवर्स की पार्टनर की और क्या फीलिंग्स है, प्लीज़ बताइए मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की और फीलिंग्स क्या हैं। ओके, डेथ की एनर्जी आई। देखिए गाइज, आपके पार्टनर ट्रांसफॉर्म होकर आपके पास आना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे बॉटम की एनर्जी जो है वो आई है टू ऑफ कप्स। आप दोनों का जो रिश्ता है वो एंजल्स की ब्लेसिंग के साथ है, ठीक है, लेकिन आपके पार्टनर ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं और डिवाइन उनको ट्रांसफॉर्म कर रहा है। डिवाइन उनको इस रिश्ते में nocontact क्रिएट करके आपके साथ जो भी सिचुएशन चल रही वो करके इस इंसान की आंखें खोलना चाहता है कि देखो तुम्हारे लिए कौन बेटर है और कौन तुम्हारे लिए गलत है, ठीक है। क्योंकि जब तक इस इंसान की आंखें नहीं खुलेंगी, ये ट्रांसफॉर्म नहीं होगा, ये बंदा आपकी तरफ या बंदी आपकी तरफ नहीं आएंगे, चाहे आपके पार्टनर लड़का है लड़की कोई भी है वो आप देख लो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि ये इंसान आपके साथ nocontact जो है वो सब खत्म करना चाहता है। एंजल और बताइए मेरे व्यूवर्स के पार्टनर और क्या सोच रहे हैं इस टाइम राइट now. देखिए इस टाइम आपके पार्टनर अपना माइंड शिफ्ट कर रहे हैं आपसे, क्योंकि वो आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बट ज़्यादा से ज़्यादा अपने काम पे फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो आप पे ध्यान ना दे पाएँ। क्योंकि ये देखिए बॉटम की एनर्जी क्या आई है, थ्री ऑफ सॉर्ड्स। आपके पार्टनर का इस टाइम बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेक है, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा आपके साथ ये nocontact, जिसकी वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा काम पे आ, मतलब इनिशिएट कर रहे हैं, काम को ज़्यादा पकड़ रहे हैं, ज़्यादा काम करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आप उनके दिमाग में ना आ सको। ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। एंजल प्लीज़ और मुझे बताइए मेरे वीवर्स के पार्टनर की फीलिंग्स बताइए, और क्या है मेरे वीवर्स के लिए, प्लीज़ बताइए। जजमेंट, और यहाँ पे बॉटम की एनर्जी मैं आपको दिखाती हूँ, वेट। यहाँ पे है डेविल। आपके पार्टनर आपके लिए बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो रहे हैं। देखिए इस इंसान की एनर्जी पता कैसी है, मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है। अगर तो ये आप दोनों साथ में थे तो इस इंसान ने आपकी वैल्यू नहीं की, हमेशा आपको फॉर ग्रांटेड लिया, आपको कभी फील नहीं किया, आपको कभी इतना ज़्यादा भाव नहीं दिया। लेकिन अब आप दूर हो गए हो तो इस इंसान को आपकी तरफ ऑब्सेशन हो रहा है, इस इंसान को आपकी तरफ आना है। इस इंसान ने, क्योंकि इस इंसान को लगता है कि, मैं सच्ची बात बोलूं, मुझे ना कई मेरे व्यूअर्स मुझे कमेंट भी करेंगे, आपके व्यूअर्स को कभी-कभी ये भी लगता है कि आप में ऐसी कोई पावर है जिससे आप किसी सामने वाले को अपनी तरफ कंट्रोल कर सकते हो, या आप हो इन आपके पार्टनर को कभी-कभी शक होता है कि आप इनको कोई, इनके ऊपर कोई ब्लैक मैजिक तो नहीं कर रहे, या आप इनको कंट्रोल करने के लिए इनके ऊपर किसी पावर का इस्तेमाल तो नहीं कर रहे। आपके पार्टनर को कभी-कभी ये भी लगता है। वो इसीलिए लगता है क्योंकि ये आपको भूल नहीं पाते, ये आपको दिमाग से निकाल नहीं पाते, तो जिसकी वजह से इनको ये लगता है कि मैं इसकी तरफ इतना ऑब्सेस्ड क्यों हूँ, मुझे जब ये नहीं होती या नहीं होता मुझे ऑब्सेशन इतना क्यों होता है, मैं इतने इसके लिए इतना एडिक्शन क्यों फील करता हूँ, कहीं ये मेरे ऊपर कुछ ब्लैक मैजिक या कुछ करवा तो नहीं रही या करवा तो नहीं रहा। ऐसी भी आपके पार्टनर को सोच आपकी होती है आपके पार्टनर को, क्योंकि ये बंदा आपको अपनी लाइफ में क्रेव करता है। और सच्ची बात बोलूं, ये इंसान सेक्सुअली अगर किसी के साथ एक जिसे बोलते हैं ना सेटिस्फेक्शन फील करता है, वो आपके साथ ही करता है। क्योंकि चाहे ये दस लोगों के साथ फिजिकल हो ले, लेकिन इनको वो चीज़ नहीं ये फील कर पाता। लेकिन आपकी एक स्मेल, एक आपके साथ इंटीमेट होना इनके लिए मतलब ऐसे लगता है कि जैसे इसकी आत्मा तृप्त हो गई है, सुकून मिल गया इसको, ये चीज़ लग रही है। एंजल प्लीज़ और बताइए मेरे व्यूवर्स के पार्टनर और क्या फील कर रहे हैं इस टाइम, राइट नाउ मेरे व्यूवर्स के पार्टनर क्या फील कर रहे हैं, प्लीज़ बताइए। आपको मिस कर रहे हैं, मैंने बोला था ना आपको मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इस टाइम मिसिंग एनर्जी है। ये देखिए आपके लिए रोमांस फील कर रहे हैं, आपके लिए प्यार फील कर रहे हैं, लवर की एनर्जी आई है। और आप दोनों का जो कनेक्शन है मुझे सोलमेट ज़्यादा नज़र आ रहे हैं कि आप जिस भी पर्सन से डील कर रहे हो आप दोनों सोलमेट हो। और यहाँ पे मुझे साफ साफ नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत बहुत मिसिंग एनर्जी, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं इस टाइम, आपके लिए ऑब्सेस्ड हो रहे हैं, फीलिंग्स बहुत ज़्यादा हो रही है। और सबसे ज़्यादा जो उनको चीज़ मिस कर रहे हैं वो है आपकी केयर।
और मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि हो सकता है आप खाना वाना भी अपने पार्टनर को बनाकर खिलाते थे या लेकर जाते थे, या आपने कभी अपने हाथ का बना हुआ कुछ उनको खिलाया है, मुझे ये भी एक वाइब्स आ रही है जिसको वो बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं। और आपके आ, मुझे ये भी लग रहा है कि आ, आपको स्पेशली पता है मेरे व्यूवर्स को कि आपके पार्टनर को कौन सा कलर ज़्यादा फेवरेट है। मुझे लगता है आपके पार्टनर को उतनी चीज़ें आपकी नहीं पता कि आ, उनको क्या आपको क्या पसंद है, लेकिन आपको एक एक चीज़ का पता कि आपके पार्टनर को क्या पसंद है और क्या नहीं पसंद। मतलब खाने से लेकर कपड़ों से लेकर जूते से लेकर हर चीज़ का आपको पता है कि आपके पार्टनर क्या पहनना क्या खाना पसंद करते हैं। लेकिन अगर मैं आपके पार्टनर की बात बोलूं तो मुझे लगता है उन्हें गिनी चुनी चीज़ें याद होंगी कि आपको ये पसंद है, बट आपको अपने पार्टनर की हर चीज़ याद है कि ये इंसान को ये चीज़ पसंद है। तो इसी चीज़ को ही आपके पार्टनर सोचते हैं कि वो सारी चीज़ें कोई और पर्सन नहीं मुझे कर सकता, क्योंकि आप बिना बोले ही अपने पार्टनर की बात समझ लेते थे। और इसी चीज़ की वजह से ही ये इंसान आपकी तरफ अट्रैक्ट होता है। इनको ये लगता है कि ये चीज़ों की वजह से ही ये इंसान को लगता है कि आपके साथ लाइफ अगर शादी हो गई तो बड़ी मज़ेदार होगी, ज़िंदगी बहुत मज़े से निकलेगी। ठीक है, चाहे आप दोनों में एज गैप है, मुझे नहीं लगता कि आपके पार्टनर ने कभी सुनाया होगा कि आप दोनों में एज गैप है, ये चीज़ तो मुझे नहीं लगता कि आपके पार्टनर ने कभी बोली होगी, लेकिन हाँ ये आप दोनों में मुझे एज गैप दिखाई दे रहा है। ठीक है, चलिए एंजल प्लीज़ मुझे बताइए क्या मेरे मेरे व्यूवर्स मेरे व्यूवर्स की एनर्जी बताइए। आपकी एनर्जी थोड़ी सी देखते हैं, आपकी एनर्जी कैसी है। मैं दो कार्ड लेती हूँ आपके लिए। फोर ऑफ पेंटिकल, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो, बहुत ज़्यादा, क्योंकि आप अपने पार्टनर के लिए इतना ज़्यादा पॉजेसिव हो, आप उनको किसी और के साथ ना तो शेयर करना चाहते हो ना उनको देखना चाहते हो। आप चाहते हो कि इस इंसान के ऊपर एक प्राइवेसी का बोर्ड लगा दूं, इस इंसान पे कि गले में ना एक टांग दूं, एक वो पट्टी सी कि भैया ये प्राइवेसी वाला निशान लगा के कि ये सिर्फ मेरा है, मेरे अलावा ये किसी का नहीं हो सकता। आप ऐसी एनर्जी में हो क्योंकि आप अपने पार्टनर के लिए बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो। मेरे व्यूवर्स, जो मैं आपके लिए बोल रही हूँ गाइज, आप बहुत ज़्यादा अपने पार्टनर को लेकर ऑब्सेस्ड हो। आप अपने पार्टनर को किसी और के साथ शेयर नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप किसी और के साथ शेयर कर रहे हो तो वो आपकी मजबूरी है। अगर आपके पार्टनर मैरिड हैं या आप मैरिड तो वो आपकी मजबूरी है। बट जहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ज़्यादातर यही एनर्जी, क्योंकि आप बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहे और आप ना इस इंसान को भूल पा रहे हो, अपने दिमाग से निकाल पा रहे हो, और ना आप इंसान के साथ इस इनके साथ आपका फ्यूचर आगे बढ़ रहा है। आप बहुत ज़्यादा थक चुके हो। आपको ये लगता है कभी कभी कि मैं एक जिंदा लाश हूँ, बस दुनिया के सामने हंस रही हूँ, बोल रही हूँ, खा रहा हूँ, पी रहा हूँ, बट इंटरनली अगर आप देखो तो आप एक डेड हो चुके हो, आप लाश बन चुके हो। आपको ऐसे लगता है कि जैसे हज़ारों तलवारें किसी ने आपके ऊपर घोप दी हैं।
क्योंकि इंटरनल खुशी आपके अंदर है ही नहीं है। आपको सारा दिन अगर मैं देखूं तो दिन में अगर आप मैं बोलूं कि 24 घंटों में अगर मैं देखूं तो मुझे लगता है कि ज़्यादातर एक दो घंटे होंगे जब आप अपने काम पे ध्यान देते, अदरवाइज आपका फोकस सिर्फ अपने फ़ोन पे होता है कि क्या इस इंसान का मैसेज आया, क्या इसने मुझे अनब्लॉक किया, क्या ये मुझसे बात करेगा, या कुछ ना कुछ पता करने की कोशिश करते हो हमेशा से। ये चीज़ मुझे दिखाई दे रही है आपकी, ठीक है। चलिए आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन देखते हैं, क्या ये इंसान आपकी तरफ कोई एक्शन लेंगे। नेक्स्ट एंजल प्लीज़ बताइए क्या मेरे व्यूवर्स कोई एक्शन लेंगे। मैं आपको भी देखूंगी कि आपको क्या करना चाहिए। एंजल प्लीज़ बताइए क्या मेरे व्यूवर्स के पार्टनर कोई एक्शन लेंगे। हैंगमैन, ओके, हायरोफेंट। देखिए ये इंसान आपकी तरफ एक्शन तो लेना चाहता है, लेकिन ये इंसान थोड़ा सा, एक तो मुझे आप दोनों में कास्ट का इशू लग रहा है, दूसरा ये इंसान एक्शन इसीलिए नहीं ले रहा क्योंकि इनको ये लगता है कि शायद आप दोनों का रिश्ता लीगल मतलब एक दुनिया के सामने नहीं आ पाएगा। अगर मैरिड है तब भी, अगर आप मैरिड हो तब भी, अगर अनमैरिड हो तो उनको ये लगता है हो सकता है आप दोनों में कास्ट इशू है, या हो सकता है आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा सोसाइटी कॉन्शियस है, इनके घर का कल्चर अलग है, आपका अलग है, इनको ये लगता है कि आप दोनों आप दोनों की कंपैटिबिलिटी बन रही है बट आपकी फैमिलीज जो है उनकी कंपैटिबिलिटी नहीं बनेगी, क्योंकि इनको ये लगता है कि आप दोनों की शादी अगर होनी है तो उनमें हर्डल्स बहुत है, या तो आपकी तरफ से है या उनकी तरफ से, ठीक है, जिसकी वजह से आप दोनों का रिश्ता आगे नहीं बढ़ रहा। कभी-कभी इनको भी रिग्रेट होता है इस चीज़ का, गुस्सा आता है कि मतलब कभी तो इनको खुद पे गुस्सा आता है, कभी इनको आप पे गुस्सा आता है कि ये हर्डल्स क्यों हैं जिसकी वजह से हम दोनों एक नहीं हो पा रहे। यहाँ भी मुझे क्लियर दिख रहा है, जिसकी वजह से ये इंसान एक्शन लेने में थोड़ा सा आ, मतलब रुक जाता है, कि क्योंकि इनको ये लगता है कि ये रिश्ते में मैं जितना मर्जी एफर्ट लगा लगा लूँ लेकिन ये हो नहीं पाएगा, ठीक है ना। एक्शन में कमी नजर आ रही है इस इंसान में। एंजल प्लीज़ मुझे बताइए मेरे व्यूवर्स को ऐसे हालातों में क्या करना चाहिए, मेरे व्यूवर को ऐसे हालातों पे क्या करना चाहिए। आपको बताती हूँ क्या करना चाहिए। ओके, दी वर्ल्ड, ओके। देखिए एंजल्स आपको यहाँ पे तो यही बोल रहे हैं कि यहाँ पे स्ट्रेंथ की एनर्जी आई है बॉटम की। एंजल्स तो आपको ये बोल बोल रही है कि आप बाहर घूमिए फिरिए, ट्रैवल कीजिए, अलग अलग लोगों से मिलिए, अलग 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 लोगों से इन्वॉल्वमेंट रखिए। एक सैडनेस से निकलकर, एक सैड जोन से निकलकर आप बाहर वाली बाहर की दुनिया को देखिए, बाहर की दुनिया को एक्सप्लोर कीजिए, ठीक है ना। अपने आप में एक स्ट्रेंथ लाइए, आप में वो स्ट्रेंथ है लेकिन आप उस स्ट्रेंथ को यूज नहीं कर रहे। तो एंजल्स आपको यही बोल रही हैं कि दुनिया घूमिए, दुनिया बहुत बड़ी है, ठीक है ना। ये तो नहीं बोल सकती कि अब आ, वो बोलते हैं ना कि हाँ पंजाबियों में हमारे बोलते हैं कि पॉकेट में नहीं धेला और करती मेला मेला। तो कहने का मतलब मैं ये नहीं बोल रही कि मतलब अब्रॉड जाओ, कहने का मतलब ये है कि आप फ्रेंड सर्कल से मिलो, आप घूमो फिरो, अपने आप को बंद कमरे में मत रखो, एक फ़ोन का एडिक्शन मत बनाओ, कि अपने आप को फ़ोन में घुसा रखा है कि सारा दिन देखते रहो कि मेरे पार्टनर का मैसेज आया कि नहीं, कॉल आई कि नहीं, ये हुआ कि नहीं, वो आया कि नहीं, मेरा बेबी सोना, ये वो वो चीज़ें मत करिए। आप अपने आप पे भी फोकस करिए, सेल्फ लव करिए, घूमिए फिरिए, थोड़ा बहुत अपने फ्रेंड सर्कल के साथ इंजॉय कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे एंजल्स आपको ये बोले कि उस सैडनेस से निकलिए, ठीक है, क्योंकि आप एक चीज़ पे टकटकी लगाकर बैठे हुए। अगर आप ध्यान से देखो इस कार्ड से, देखिए ये इंसान है, ये हाथ में इसको कितने ही काम मतलब शांत फेस से देख रहा है। क्यों? ये आप आप अपने पार्टनर का वेट करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो। ठीक है भैया, अगर वो आना होगा आ जाएगा, मैं ये नहीं बोल रही कि नहीं आएगा, आना होगा आएगा, बट आप इतना भी अपने आप को उस चीज़ में मत डालिए। चलिए मैं आपके लिए एक कार्ड लास्ट निकाल देती हूँ। एंजल प्लीज़ मुझे बताइए, इस रीडिंग का आउटकम दीजिए मुझे, इस रीडिंग का आउटकम क्या है। ओके, देखिए यहाँ पे टावर की एनर्जी भी आई। एंजल्स ये बोल रहे हैं कि आप ये मत सोचिए सोचिए कि आपका रिश्ता खत्म हो चुका है। नहीं, ये रिश्ता खत्म नहीं हुआ, इस रिश्ते में इन्वेस्टमेंट हो सकती है, ठीक है। इस रिश्ते में फिर से अगर मैं बोलूं ये रिश्ता फिर से ठीक हो सकता है। ये नहीं है कि रिश्ता खत्म हो गया, लेकिन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अगर कमी है तो इक्वल गिव एंड टेक की, इक्वल बैलेंस में करने की, क्योंकि या तो अगर आपकी तरफ से कमी है तो आप पूरा कीजिए, अगर आपके पार्टनर की तरफ से कमी है तो वो पूरा करें। आप दोनों को ही बोला जा रहा है। और आप, मुझे लगता है कि आप दोनों में से या तो आप दोनों के पास ऑप्शन काफ़ी हैं, ठीक है, या आपके पास हो सकते हैं या आपके पार्टनर के पास हो सकते हैं, जिनकी वजह से कोई भी एक इंसान उस चीज़ को ज़्यादा प्रायोरिटी में नहीं रख रहा, एक इंसान अपने प्यार की वैल्यू नहीं कर रहा, क्योंकि उनको ये लगता है कि मेरे पास ऑप्शंस हैं, या तो आपके हो, जहाँ हो सकता है उनके पास भी ऑप्शंस आ रहे हैं और आपके पास भी आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन ना तो वो इंसान किसी और पे इन्वेस्ट कर रहा है अपने इमोशंस, ना आप कर रहे हो। क्यों? क्योंकि आप फाइंड ही नहीं कर पा रहे, आप अपने पार्टनर की जगह ही नहीं किसी को दे पा रहे। लेकिन अगर मैं बोलूँ कमी ना आपको है ना उनको है, ठीक है, क्योंकि आप इस टावर मूवमेंट को ख़त्म करने पे लगे हो कि कैसे ना कैसे टावर मूवमेंट को ख़त्म करना है, और आपके पार्टनर भी यही चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे एस ऑफ कप्स की एनर्जी आई। इस इंसान को ये लगता है कि मेरे जो इमोशंस है, मेरी जो फीलिंग्स है, वो सिर्फ और सिर्फ मेरे व्यूअर, मेरे व्यूवर्स के लिए, मतलब आपके लिए, मेरे पार्टनर के लिए, आपके पार्टनर की ऐसी फीलिंग्स है, ठीक है। चलिए एंजल्स की गाइडेंस निकाल लेते हैं। एंजल की गाइडेंस क्या है? एंजल प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए प्लीज़। गाइज मैं आप बहुत मुश्किल से टाइम निकाल कर वीडियो बना रही हूँ, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को कमेंट करिएगा, ठीक है। यहाँ पे है पहला कार्ड आया है within the next few month, second आया रिमेन पॉजिटिव। देखिए पार्ट आपके यहाँ पे डिवाइन जो है, एंजल्स जो है, वो आपको ये बोल रहे हैं कि आपको दोबारा से पॉजिटिव सोचने की ज़रूरत है, नेगेटिव तो सोच निकाल ही दीजिए, ठीक है। दूसरा, नेक्स्ट फ्यू डेज में या सॉरी फ्यू मंथ में आपको कोई ना कोई गुड न्यूज़ मिलती हुई दिखाई दे रही है, कोई अबंडेंस आपकी तरफ आती हुई दिखाई दे रही है। अगर आप अपने पार्टनर को लेकर कुछ सोच रहे हो या आपके दिमाग में अपने पार्टनर को लेकर कुछ है तो मुझे वो भी पूरा होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चलिए आपके पार्टनर के चैनल मैसेज कुछ ले लेते हैं, ठीक है। पहला यहाँ पे आपके पार्टनर का चैनल मैसेज है, उनका मैसेज आएगा आज रात रिकंसिलेशन। यहाँ पे मतलब आपके पार्टनर का मैसेज मुझे आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है, आपका रिकंसिलेशन होता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरा मैसेज लेते हैं, दूसरा मैसेज है a long for your kiss. देखिए मैंने बोला था ना कि आपके पार्टनर आपके लिए बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है, वो आपके साथ इंटीमेट भी होना चाहते हैं, ये भी मुझे एनर्जी दिख रही है। I want your attention, आपके पार्टनर को आपकी अटेंशन चाहिए, ठीक है, ताकि आप उनके ऊपर ध्यान दो, फोकस करो। I love you. Next देखते हैं, I am not happy without you. आपके पार्टनर आपके बिना बिल्कुल भी इस टाइम खुश नहीं है। नेक्स्ट है I was my fault but I blamed you. उनको पता है कि उनका फॉल्ट है बट उन्होंने हमेशा से इस रिश्ते को ना चलने का ब्लेम आपको ही दिया है। I am addicted to you. देखिए मैंने जो बोला था वही गाइज, मैं रैंडमली कार्ड निकाल रही हूँ, कोई देख के कार्ड नहीं निकाल रही, लेकिन आपके रीडिंग के अकॉर्डिंग ही बिल्कुल। मैसेज देखते हैं आपके पार्टनर का। नेक्स्ट मैसेज यहाँ पे आया इंटीमेसी। देखिए मैंने अभी आपको बोला था ना कि आपके पार्टनर आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं। और गाइज मुझे एक चीज़ ना मैंने आपको पहले ही बताई है और अभी भी बता रही हूँ, इस इंसान को ना इंटीमेसी के दौरान देखिए जब हम किसी के साथ इंटीमेट होते हैं तो एक खुशबू वाली फीलिंग आती है, तो ये इंसान को ना आपकी वो खुशबू बहुत अच्छी लगती है, वो फ्रेगनेंस बहुत अच्छी लगती है। मुझे बार बार वही चीज़ दिखा सुनाई दे रही है तो मैं आपको बता रही हूँ, ये इंसान आपके लिए बहुत ऑब्सेस्ड है गाइस, ये आपके साथ इंटीमेस इंटीमेट होना चाहता है। चलिए और मैसेज लेते हैं नेक्स्ट। I am ready. आपके पार्टनर रेडी इंटीमे इंटीमेट इंटीमेसी के होने के होने के हे भगवान कभी कभी ये क्या हो जाता है। I am ready मतलब यही आपके साथ इंटीमेट होने के लिए रेडी हैं। My life started when I met you. वो बोल रहे हैं कि उनकी लाइफ ही उस दिन स्टार्ट हुई थी जिस दिन आप उनको मिले थे। और गाइस जितने भी कार्ड हैं मैं ये रैंडमली निकाल रही हूँ, ठीक है। चलिए ये देखिए आपके सामने ही ले लेते हैं। चलो I make you feel sexually, ये देखिए अब मुझे आप नहीं बोल सकते कि मैम आपने देखकर इतने कार्ड्स यहाँ पे बॉक्स भरा हुआ है और मैं रैंडमली कार्ड निकाल रही हूँ, ठीक है। और यहाँ पे साफ साफ आपके पार्टनर बोल रहे हैं I make you feel sexually, वो आपको सेक्सुअली बहुत ज़्यादा फील करते हैं। नेक्स्ट मैसेज है I am coming back. आपके पार्टनर आपके पास वापस आ रहे हैं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और दो लास्ट मैसेज लेते हैं, दो लास्ट मैसेज है ट्विन फ्लेम।
I save your text and message, आपके पार्टनर ने आपके जितने भी टेक्स्ट मैसेज हैं और वो सब कुछ सेव करके रखा हुआ है, ठीक है। तो गाइस I hope आप लोगों को मेरी रीडिंग अच्छी लगी होगी, प्यारी लगी होगी, आपके साथ रेजोनेट हुई होगी। और मैंने बहुत मेहनत से, बड़े प्यार से आपको एक एक चीज़ शुद्ध और साफ शब्दों में समझाई है, इससे ज़्यादा बेटर मैं नहीं समझा पाऊँगी। और अगर मेरी रीडिंग अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा भर भर के लाइक कर दीजिए और बहुत सारे कमेंट कर दीजिए। किस टॉपिक पे रीडिंग देखनी है वो भी कर सकते हो, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। पर्सनल रीडिंग के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ से मेरा कॉन्टैक्ट लीजिए और मुझे व्हाट्सएप पे नंबर कीजिए। कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, मेरी team already sorry all time वहाँ पे अवेलेबल रहती है। आपको सारी रीडिंग्स की जो भी डिटेल्स होगी, बुकिंग्स होगी, वो आपको बता दी जाएगी। और कई लोग ऐसे भी हैं जो मेरे साथ सिर्फ बात करना चाहते हैं और उनको अपनी कोई प्रॉब्लम शेयर करनी होती है, तो गाइज उसके लिए आपको अपॉइंटमेंट लेनी होगी जो कि चार्जेबल है, फ्री नहीं है, ठीक है। और मेरे दो पेजेस भी है, अगर आप चाहो तो उनको भी फॉलो कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे भी मैं रीडिंग्स डालती रहती हूँ। और प्लीज़ जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सिर्फ मेरी वीडियो वॉच कर रहे हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ जाइए और मेरे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे ढेर सारा प्यार दीजिए, क्योंकि मैं चाहती हूँ कुछ मन, ये जो कुछ मंथ आ रहे हैं इसमें हम मुझे थोड़ा सा आगे लेकर जाइए, ठीक है, प्लीज़ रिक्वेस्ट है। तो जैसे आप मुझे प्यार दे रहे हो, मुझे भी आप लोगों का ढेर सारा प्यार चाहिए, ठीक है। मैं आपको प्यार देती रहूँगी, आप मुझे प्यार देते रहिए, ठीक है ना। ऐसी हमारी फैमिली जो है वो आगे बढ़ती रहेगी। और जितने भी मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स मेरी यूट्यूब की फैमिली में नए नए मेंबर्स ऐड हो रहे हैं, आप सबका बहुत बहुत welcome है nainastarotworld में। नैना आपके लिए हमेशा अवेलेबल रहेगी और जिस भी टॉपिक पे आपको रीडिंग देखनी है वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, बाय बाय। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा, मिलते रहेंगे। Love you.